सब्सक्राइब कीजिए स्कॉलर एलीड चैनल को पर बेल आइकोन को दबाईए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंड्स आज हम इस लेक्षर में पढ़ने जा रहे हैं जीबिग्यान यानि की बायोलोजी या फिर लाइफ साइंस उसके नए चैप्टर के बारे में और चैप्टर का नाम है कोसिका यानि की सैल्स हमने तीन पार्ट देख लिये हैं अब जो है यहाँ पर पिछले पार्ट में हमने देखा था कि नामकरण कैसे होता है जीबों का टैक्सोनॉमी फादर ओफ टैक्सोनॉमी इन सब चीजों के बारे में हमने जाना था अगेन यहाँ पर अगला पार्ट आ गया है जो की होगा कोसिका से related, cell से related और अगेन इसमें आप लोगों की डिमांड के उपर टेस्ट रखा गया है लास्ट में आपसे हर वीडियो में आप लोगों को लास्ट में टेस्ट मिलेगा तो वीडियो उसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ उसको जरूर से एर कीजिए चलिए स्टार्ट करते हैं बात करें कोसिका की यानि की cells की तो cell क्या होते हैं, आखिर होते क्या हैं तो देखिए जीवों की रचनात्मक, ठीक है ये जो लाइन में पढ़ रहा हैं उसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि as it is, लाइन जो है आपके एक्जाम में आ जाता है और पूछा जाता है कि ये आखिर है क्या जीवों की रचनात्मक, किरियात्मक और अनुवानसिक एकाईयों को कोसिका या फिर cell कहते हैं क्या कहते हैं, जीवों की रचनात्मक, किरियात्मक और अनुवानसिक एकाईयों को कोसिका या फिर cell कहते हैं कोशी का सब्द की बात करें तो कोशी का सब्द का जो प्रयोग किया था है ना प्रयोग तो सरप्रथम 1665 में इस डेट को बिलकुल आपको भूलना नहीं है 1665 में रॉबर्ट होक किसने रॉबर्ट होक ने यानि कि नामक एक अंगरेज बैग्यानिक ने किया था तो most IMP question यहां से बनता है कि कोशी का सब्द का प्रयोग सरप्रथम 1665 में किसके द्वारा किया गया था तो वो किया गया था रॉबर्ट होक के द्वारा या फिर question ऐसा बनता है कि कोशी का की खोज या कोशी का सब्द का प्रयोग कब हुआ तो वो हुआ 1665 में तो इसको आपको याद रखन आगे कुछ point देखते हैं जीवों की कोशिकाओं के रूप में है ना जीवों की कोशिकाओं के रूप आकार और संख्या में काफी भिन्यता होती है और सबसे छोटी कोशिका Mycoplasma Gallo Septicum नामक जीवानू की होती है तो एक question नहां से again बनता है की सबसे छोटी कोशिका किस में होती है किस जीवानू में होती है उसका नाम क्या है तो उसका नाम है Mycoplasma Gallo Septicum बोल सकते हो या फिर Mycoplasma सिर्फ only आप इतना भी याद रख सकते हो इसकी माप है 0.1 Micrometer बहुत ही कम 0.1 Micrometer तक पाई गई है सबसे बड़ी कोशिका जो होती है सतुर मुर्ग सतुर मुर्ग का जो अंडा होता है उसमें होती है और इसकी माप है 170 x 135 mm तक तो सतुर मुर्ग जैसे कि सबसे बड़ा पक्छी भी है तो उसका अंडा भी सबसे बड़ा ही होगा और उसके अंतरगत पाय जाने वाला उसका जो कोषिका होगा वो भी सबसे बड़ा ही होगा तो इसमें हमने क्या क्या जाना? किसने की तो हुखने दूसरा कि सबसे छोटा कोषिका किसमे होता है तो वो होता है मायको प्लाज्मा ठीक है अब बात करें तीसरा question कि सबसे बड़ा है ना तीसरा question क्या है सबसे बड़ा तो सबसे बड़ा कौन सा है सतुर मुर्ग है ना सुतुर मुर्ग का जो अंडा होगा सुतुर मुर्ग नहीं सुतुर मुर्ग का अंडा उसका सबसे बड़ा होगा तो ये तीन question जो है very IMP है इसको आप note कर लेजे, copy में लिख लीजे देखिए बच्चों, notes ज़रूर बनाएं, copy लेके बैठे पढ़ने के लिए और notes को बनाते रहें, ताकि आपको revision करते समय आसानी हो ठीक है, चलिए कुछ और point जानते हैं, important कि जन्तूओं के सरीर में तंत्रिका कोसिकाएं 90 cm से एक मीटर तक या इससे भी अधिक लंबी हो सकती है, यानि कि बात की जा रही है, जन्तूओं की तो उसके सरी में अगर तंत्रिका कोसिकाएं हैं, तो वो 90 cm से लेकर एक मीटर तक हो सकती है, और इससे बड़ी भी हो सकती है ये चीज बोला गया कुछ GEEVों का सरीर चेवल reptile क क का बना होता है अरथाथ ऐसे जीव एक को सीचिय जीव याने की यूणी इसल्ल llri होते हैं जैसे की अमीबा ठीक, बच्पन में हम बोलते थे एक कोशीय जीव होता है आपका कौन अमीबा तो इसको याद रखेगा कॉस्चन आ जाता है कि एक कोशीय जीव इनमें से कौन सा है या नहीं है इस टाइब के question बनते हैं अब ज़ादा मानो सरीर की बात करें तो मानो सरीर में लगबग 5,000 अरब कोसिकाएं होती है बहुत ज़ादा कितनी 5,000 अरब कोसिकाएं होती है और कोसिकाओं की संख्या जीब के सरीर के आकार पर निर्भर करती है अब देखिए माली जी एक नॉर्वन बनुस है जो की उसमें मतलब ज्यादा पतला है तो उसके में कहो 4000 अरभ हो और कोई अच्छा हो जैसे की जिम करने वाले लोग जैसे की आपके जो फाइटर लोग होते हैं WWE के उन लोग में ज्यादा होगा क्यों प्रोटीन लेकर अपने स इंपोर्टेंट है यहां पर मैंने सभी इंपोर्टेंट चीजों को ही रखा हुआ है जो की NCRT पर बेस्ट हैं आपके अब सन 1839 में दो जर्मन बैग्यानिक जिसको हम स्लीडेन या फिर स्लाइडेन बोलते हैं तथा स्वान ने कोशी का बाद यानि कि सैल का प्रस्ताव दि अब उस थेवरी में क्या था सभी जीवधारी कोशीकाओं वा कोशीकाओं के उत्पादों से बनते हैं क्या बोला उन्होंने कि जितने भी जीवधारी हैं वो कोशीकाओं या कोशीकाओं के उत्पादों से बनेंगी कोसिकाएं जीबधारियों की मूल भूत सन्रचनातमक एकाई होती है तो यह सैल ठेओरी था लेकिन मैं आपको बता दूँ इसका एक अपवाद भी है अपवाद वै है जो कि वाइरस वाइरस एक अपवाद है क्योंकि इसमें कोई कोसिका नहीं होती इसमें सैल नहीं पाए जाते ठीक है तो इसको हम आगे और डिटेल में पढ़ेंगे अब कोसिका से धान्त की मुखे बाते हैं कि प्रत्यक जीप के उत्पत्ती एक कोसिका से होती है ठीक है ये बोला उन्होंने और प्रत्यक जीव का सरीर एक या अनेक कोशिकाओं का बना होता है तो यहीं पर वो अपवाद है वाइरस जिसमें कोशिकाओं पाए नहीं जाती है प्रतिक कोसिका एक स्वाधी निकाई है तथा भी सब कोसिकाई मिलकर काम करती है फलसरोप एक जीव का निर्माण करती है यानि कि वही कि जो कोसिका है उसी से एक जीव की उत्पत्ति होगी प्रतिक जीव का सरीर जो होगा कोसिका से बना होगा और सभी कोसिकाई मिलकर काम करे करेंगी और एक जीव का निर्माण करेंगी कोसिका का निर्माण जिस क्रिया से होता है उसमें केंद्रक मुख अभिकरता यह में क्रियेटर होता है तो जैसे कि मानने यह कोसिका है तो उसके अंदर एक केंद्रक जरूर पाया जाता है जो कि उसमें जो है मुख भूमिका निव और यहां पर जन्तु कोशिका से भी उठता है तो देखते हैं क्या है देखिए पादप कोशिका और जन्तु कोशिका में अंतर की बात करें तो जैसे ये जो डायग्राम आप देख पा रहे हैं इसमें भी आपको अंतर मैं समझाओं को पहले यहीं पर देखिए सबसे बड़ा दो चीज ऐसी है जो जनतु कोशिका में नहीं पाई जाएगी, कौन-कौन सी, कोशिका भित्ती नहीं पाई जाएगी, और हरित लबक नहीं पाई जाएगे, वैसे ही, पादप कोशिका में लाइसोसोम नहीं पाया जाएगा, और तारक केंदर नहीं पाया जाएगा, तो दोनो के जिली फिर गुण सूत्र प्रदीप तजालिका राइजो राइवोसोम और कोशिका द्रवी यह सभी इन में हैं तो यही दो मेजर डिफ्रेंस है कोशिका भित्ती और हरितलवक और इधर बात करें तो लाइसोसोम की और तारकेंद की ठीक अब देखें यहां पर लिखा कोशिका में मोटी एबम कड़ी कोशिका भित्ती के कारण कोशिका का नियमित आकार होता है लेकिन कोशिका का अनिमित आकार होता है हमारे सरीर में या जन्तु कोशिका में कोशिका का अनिमित आकार होता है पेडों में वही कोशिका भित्ती पाई जाती जिससे द्रां और बता चुका हूँ कि ये और ये चीज यहाँ पर नहीं होती है और इसमें लाइसोसोम और तारकेंदी ये जो है यही चार चीज मेजर डिफ्रेंस क्रेट करते हैं इसी में कॉस्चन आता है कॉस्चन ऐसा आएगा कि हरित क्या हरित लबक जिनतु कोसिका में भी पाए जाते हैं तो आप कौन से लगाना है नहीं या फिर लाइसोसोम पादब कोसिका में पाए जाते हैं क्या तो वहाँ पर भी आपको लगाना है नहीं ठीक है अब अंतर जो है यहाँ पर देखिए अंतर का आधार आगे पढ़ते हैं उसको कोशिका रसयुक्त रिक्तियां इसमें जो है कोशिका रसयुक्त रिक्तियां उपस्तित होती है और इसमें अनुपस्तित होती है वही चीज़ देखें लवक लवक जो होते हैं इसमें उपस्तित होते हैं एक चीज और इसमें होता है लवक वही हरित लवक तो हरित लवक जो होता है पादप में होता है जन्तु में हरित लवक नहीं होता है फिर पक्षमा भिका और कसा भिका इसमें सामानेता है यह जो है अनुपस्तित होते हैं और हमारे जन्तु कोसिका में यह चीजे होती हैं तो यह major जो चीजें थी हमने आपर देख ली अब प्रमुख कोसिका है रचना और उनके कार उनके जो रचना है और उनके कार के बारे में देखते हैं तो रचना है जैसे कि कोसिका भित्ती है जिसको हम cell wall बोलते हैं तो यह क्या करता है कोसिका को निश्चित रूप प्रदान करता कोशिका को निश्चित रूप प्रदान करता है और कोशिका को सुरक्षा और सहारा देता है तो यह IMP है प्लाज्मा मेंब्रेन की बात करें तो यह क्या करता है कोशिका से दूसरी कोशिका में पदार्थों के अभी गमन पर नियंतरन करता है अंतर प्रदीप्त जालिका की बा यहां पर दी गई है, देखी क्या क्या है, जयानिकifully कोसिकी स्वसन के, इस्थल एबं उर्जा निर्मान, यानिकी एक कोशन यहां से और उठता है, कि अंताह्श स्वसन में किसका.. जो हमारे एक सरीर में कोसिकाओं का स्वसन होता है, तो वो कौन करता है, तो माइक्रो कॉन डिया करता है, तो यह आपको याद रखना है, गौल जी उक्रन की बात करते हैं, तो बिशिश प्रदार्थ का जो है, इस तुरहाण संचय और उनके कोशिकाओं के बाहर निसकासन में सहायता, राइवोजोम प्रोटीन का संसलेशन मोश इसको बोला जाता है, तो यह दोनों important है, इससे questions बनते हैं, जो भी questions बनते हैं, उनको आगे मैंने लिया है, हम बताएंगे बहुती अच्छा test series यहाँ पर बनाएगे, हम लोगों के द्वारा पूरे important questions आपके cover हो जाएंगे, centrosome कोशिका भेवाजन में सहायका होता है, सक्रियस्थल हरित लवक होता है, इसी के कारण प्रकास translation के लिए पूरी हो पाती है, आवर्णी लवक खाद संग्रहन में सहायता करता है, वर्णी लवक की बात करें, तो यह क्याते हैं, करता है फूलों फलों और बीजों के आकरसक रंग को प्रदान करता है, तो देखिए आवर्णी लवक यह मिली जड़ बगैरा में पाए जाते हैं, और यह तो आपको पता है फल फूल का जो कलर होता है, उसके लिए यह निर्धारत करता है वर्णी लवक, अब केंद्रक की बात करें, केंद्रक, तो इसकी दो खोज किस ने की थी, तो रोबर्ट ब्राउन ने क की थी, यह पूछा गया है कई बार, तो इसको याद कलीज़, रोबर्ट ब्राउन ने केंद्रक की खोज की थी, तो कोशिका की उपापचाई कारियों का नियंद्रण एवं कोशिका विभाजन में सहायता करता है हमारा केंद्रक, गुण सूत की बात करें, क्रोमोसोम की बा करता है, केंद्रिका की बात करें, तो प्रोटीन संसलेशन एवं आर एने, आर एने संसलेशन में भी सहायता करता है, केंद्रक जिल्ली, केंद्रक जिल्ली क्या करता है कि कोशिका द्रव से, केंद्रक और केंद्रक से, कोशिका द्रव में पदावतों के अभिगमन पर नियं की है मैंने biology पहले पढ़ाया हुआ है आप biology part 1, part 2, part 3 देख सकते हैं बहुत पुराने वीडियो तो नहीं मैंने 6 महीं ने पहले उनको start किया था और मैंने वह आपको बहुत अच्छी से पढ़ाया तो वहाँ पे भी आप जाके cell पढ़ सकते हो वहाँ पे मैंने और इससे भी ज question हमारे पास की cell, cell जो है किस जीव वैग्यानिक ने सरपथम दिया था नहीं कि cell का नाम जो है किस जीव वैग्यानिक ने सबसे पहले दिया था जैसा कि हमने पढ़ा है कि Robert Hook ने Robert Hook ने दिया वह भी कब 1665 में हमने पढ़ा था तो आपने पढ़ा है और एक पार इस test को लगा लोगे तो आपको याद हो जाएगा तो इसका अंसर है डिटेल में अब ठोक माइक्रो कॉंडिया में अनुपस्तित होता है क्या आप देखिए कुछ कॉस्टन जो हमने डीटेल में नहीं पढ़े या डीटेल में वह पॉइंट नहीं है तो यहां आपके test में वह मैं कवर कर जा रहा हूं तो माइक्रो कॉंडिया किस में अनुपस्तित होता है इस्ट में कवक में जीवाणू में या हरे सैवाल में तो जीवाणू में माइक्रो कॉंडिया नहीं पाया जाता निमलेखित में से सबसे छोटी कोशिका कॉंसी तो मैंने आपको बताया था माइको अब बात करें अगले question की, तो अगला question है हमारे पास, कोशिका की किरियात्मक गती विधियां नेंतरण होती है, किसके द्वारा, वो होती है केंद्रक के द्वारा, ये भी अभी हमने जश्ठी पढ़ा था, कि कोशिका में जो है जितनी भी किरियात्मक गती विधियां, उसके आत्मक होती है यह फिर अपा में होती है तो यह होती है पारगम में कोशिका भित्ती क्या होती है पारगम में होती है cell wall कोशिका में protein sensation कहां पे होता है तो अभी हमने बता है protein sensation राइवोसोम में होता है राइवोसोम का काम भी है protein का sensation करना तो इसका answer हो जाएगा second बाला बहुत ही easy क्योंकि आपने detail पढ़ लिया तब objective आपसे बिल्कुल बन जाएगा है ना लाइवोसोम की बात करते हैं तो लाइवोसोम का कार आखर है क्या यह करता क्या है protein sensation processing तथा packaging अंतियक कोशिक्येपाचन यह पिर बसा sensation तो इसको हम क्या बोलते हैं जो अच्छा इसकी comment करके बताईएगा इसको तो मैंने पढ़हा दिया है लेकिन एक question भी पूछना यहाँ पर बनता है आप लोगों से कि आपको आखिर यह याद है कि नहीं जो पढ़ाया कि नहीं तो जैसे ही इस question में पहुँचे तुरंट इसको comment कीजिए कि Lysosome को और हम क्या बोलते हैं ठीक है Lysosomes की बात करें तो इसको हम और क्या बोलते हैं एक चीज और बोलते हैं इसको hint देता हूँ कुछ थैली बोलते हैं किसकी थैली बोलते हैं comment करके बताईएगा निमलेखित में से कौन सा कोशिकांग यानि की DNA रखता है किसमें DNA है इसका answer हो जाएगा microcondia यह question बहुत बार पूछा गया है इनको easy में ना ले यह question बहुत ही IMP है जितने भी question में बता रहा हूँ सब IMP और उसमें से भी IMP मैं आपको बता रहा हूँ तो यहाँ पर क्या है कि microcondia में DNA पाया जाता है यह question SSC, CGL में पूछा गया था I think 2016 में पूछा गया है किसी ना किसी set में मेरे पास इसके questions रखे हुए है तो यह जो है SSC का तो favorite है ही RRB में भी पूछा जा सकता है क्यों क्योंकि यहाँ पर science की बात कर रहा है तो इस पार जरूर पूछे जाएंगे यह question तो DNA microcondia में पाये जाते हैं कोसिका का जीवित अंस जीवद्रव कहलाता है और यह किस से बनता है यानि कि प्रोटो प्लाजम किस से बनता है केवल कोसिका द्रव से कोसिका द्रव और केंदरक द्रव से केवल केंदरक द्रव से पिर कोशी का द्रव और केंद्रक द्रव और अन्य कोशी कांगों से तो यह बनता किसे है तो यह बनता है आपका इन सभी चीजों से यानि की कोशी का द्रव से केंद्रक द्रव से और अन्य कोशी कांगों से यह बनता है जीवन का भौतिक आधार क्या है जीवन का भौतिक आधार यहाँ पर क्या है तो option है हमारे पास केंद्रक, प्रोटोप्लाज्म, भोजन या फिर कोशीका तो जीवन का भौतिक आधार है आपका प्रोटोप्लाज्म क्या है यहाँ पर फ्रोटो प्लाज्म अगला कॉस्चन है हमारे पास कि यदि माइक्रो कॉंडिया का काम करना बंद करते तो सरीर में कौन सा कारे नहीं हो पाएगा भोजन का उक्सी करण भोजन का पाचन या फिर भोजन का आवो सोचन तो यहाँ पर भोजन का उक्सी करण नहीं हो पाएगा अगर माइक्रो कॉंडिया वो कारे करना बंद कर दे क्योंकि इसको हम अपने सरीर का क्या बोलते हैं पावर हाउस कहा जाता है तो यह इंपोर्टेंट है जीवदरव्य सब्द का सबसे पहले प्रियोग किसने किया तो जीवदरव्य अगर सब्द की बात करें तो इसका प्रियोग सबसे पहले किसने किया तो इसका प्रियोग सबसे पहले किया है पुरकंजे ने किसने पुरकंजे ने और लेकिन इसकी खोज की बात करें तो खोज करी थी जीव द्रव्व की किसने डुडार जिन डुडार जिन ठीक है डुडार जिन ने इसकी खोज की थी तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है कोसिका का पावर हाउस किसे कहता है अब भी मैंने बताया था कोसिका का power house कहा जाता है third वाले को याने कि micro कंडिया को तो इसकांसर हो जाएगा third वाला तो ये जो देखिए जितना मैंने जो पढ़ाया है वही question यहाँ पर आ रहे हैं तो आपसे easily यह बन रहे हैं सिर्फ इनी दो मैंस होती है तो कोसिखा भित्ति होती है अगला question हो कोसिखा को एक निश्चित रूप प्रदान करता है कोसिखा भित्ति क्यों क्योंकि निश्चित आकार देता है यह आपका पेड़ हो गया तो यह पेड़ ऐसा है तो इसके बाहर जो है कोशिका भित्ती सैल बॉल है जो की द्रण इसको आकार दे के रखा है लेकिन हमारे सरीर में कोशिका का आकार नहीं होता वो टेड़ा टाड़ा भी हो जाता है DNA double helix का प्रारूप मॉडल किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था DNA double helix most IMP कॉस्चन जो है बहुत ही IMP कॉस्चन है इसको most IMP कर लीजिए कि DNA का double helix model किसने दिया था तो वो दिया था आपका Watson and Crick ने किसने Watson and Crick ने दिया था स्लाइडन स्वान नहीं लगाना है स्लाइडन स्वान ने जो है कोसिका का सिधान दिया था लेकिन DNA का double helix जो प्रारूप दिया था वो दिया था बॉस्टन जो Watson होता है Watson तथा Crick अंतर प्रदिप्त जालक की खोज किसने की थी तो अंतर प्रदिप्त जो जालक है इसकी Royal Bride क Training की खोज की थी second Valdas सही है अगला Question है कि eletsron सुक्षम दरसी की Kोज की कि कि आपकी Caroline सुक्षमदरसी तो इसकी खोज की थी आपके nole of a रसकाने किस ने नौल तथा रसकाने कोशिका में राइवोसोम की अनुपस्तिती में निमलिखित में से कौन सा कार नहीं हो पाएगा तो देखिए जैसा कि आपको पता है कि राइवोसोम क्या करता है राइवोसोम करता है प्रोटीन संसलेशन करता है तो प्रोटीन का संसलेशन यहां पर नहीं हो पाएगा तो इसका आंसर हो जाएगा थाड़ वाला कॉस्टन है कि लाइसोसों में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिसमें जीव द्रव्य को ओनला देने या नश्ट कर देने की छम्ता होती है कहलाता है कि Nahis ही हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है जो की जो है उसको नश्ट कर देने की इसमें छमता प्रदान करता है कि निमलिकेत में से किसने यह मूला उधारना प्रस्तुत की थी कि सभी जीप कोशिकाओं के बने होते हैं तो इसमें से किसने तो स्लाइडेन और स्वान दोनों ने यहां पर किया था तो इसका अंजस हो जाएगा दो और चौथा याने की डी वाला एकदम सही हो जाएगा देगे सभी कॉशन मैंने पढ़ा हुए इन डीटेल में तो यह आपको जो है आसान हो रहा होगा इसको इसको लगाना तो आपको कमें करके भी बताएगे कि यह सर्व नाइस है या अच्छी है जैसा हिंदी इंगलिस में कमेंट करना चाहिए आप कर सकते हैं और लाइक करके भी बताएगे कि हाँ हमको पसंदार है लाइक जरूर कीजे वीडियो को सिका द्रब्ब में उपस्थित महीन साकित जिलीदार और आन जिलीदार यानि की कुछ इस टाइप का जाली जैसा इसमें आहिराय नाम में जाली का अगला कॉस्चन कौन सा कोसिकांग प्रोटीन संसलेशन में प्रमुक भूमी का निभाता है तो देखिए प्रोटीन संसलेशन में जो है आपका यहाँ पर राइवोजोम जो था आपको अगर यह नहीं भी पता है तो कोई दिकत नहीं राइवोजोम यहाँ पर सिर्फ एक ही में तो इसको आप लगा सकते हो राइवोजोम जो है आपका प्रोटीन संसलेशन में भाग लेता है कोसिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है क्या तो आत्महत्या की थैली बात करें तो यह लाइसोसोम कहलाता है यहाँ पर आंसर हो जाएगा लाइसोसोम जीव द्रव्य की बात करें तो जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है यह कथन किसका है यानि कि जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है यह किस ने कहा था हैंडी ने हैक्सले ने लैमार्क ने या पिर Traverance ने, तो यह कहा था, हैक्सले ने, किस ने, हैक्सले ने यह कहा था, अगला कौश्चन है कि निमलिखित में कौन सबसे बढ़ा कोशिकांग है, है ना, सबसे बढ़ा कोशिकांग है, गुण सूत्र है, या chromoplasd करता है पर tonoplast करता है तो इस काांसर है chromoplasd क्लोμο platform के द्वारा बीजों फलों का अकर सकरण यहां पर प्रदान किया जाता है अगला question है हमारे पास कि कौन सा अंगक प्राय जनतु कोसिका में उपस्तित नहीं होता है क्या पूछा है कौन सा अंगक्रा है जन्तु कोशिका में नहीं होता है लवक गौलजी काय माइक्रो कॉंडिया या फिर प्रदीप्त जालिका गौलजी काय भी होता है माइक्रो कॉंडिया भी होता है अन्ते प्रदीप्त जो अन्ते प्रदव्य यानि कि जो अन्ते प्रदव् लोग नहीं पाया जाता है तो आंसर क्या हो जाएगा पहला वाला अगले question की बात करें तो अगला question है कि कोशिका होता है तो इसमें स्वसंग किरिया कहां पर होती है कोशिकाओं का स्वसंग स्थल किसे कहा जा सकता है ऐसा भी question बनता है तो इसका answer है आपका Mitochondria क्या है आंसर? Mitochondria Mitochondria का भीतरी वलन किसको कहा जाता है? Microcondria का भीतरी वलन क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है आपका Christy देखिए इसमें जो question मैंने लिए गए है ये आपके easy से tough easy से tough हैं यानि कि easy question भी है और यहाँ पर tough question भी लिए गए हैं क्योंकि हर exam में questions जो है easy से tough हाते हैं जैसे कि group D होगा तो उसमे easy question आएगा लेकिन अगर local pilot दोगे तो उसमें थोड़ा से tough question आएगा इसलिए मैं हर प्रकार की question को add किये गए है सरवादिक संख्या यानि कि 2N में गुणसूत्र पाए जाते हैं गन्य में मनुस में आलू में या फिर ophioglossum में ठीक है ophioglossum में तो यह पाए जाते हैं गन्य में किसमें पाए जाते हैं पतियों का हरा रंग जो है कौन प्रतान करता है ख्रों प्रत्र फलोज अधान करता Size कौने करते हैं और मैं व्र्माोज ऑप्रतान करते में जैपढ़ा अन्य टारे घ्र्त या विक्शन या Centromere या पौदे की कोशिका भित्ती की उबस्तिती तो आंसर वही है कोशिका भित्ती मैंने बताया है एक कोशिका भित्ती और एक लवक यह दो चीज जो है अलग करती है तो कोशिका भित्ती पादप में पाई जाती है जन्तू में नहीं पाई जाती है अब Nucleus की बात करें, तो Nucleus की खोज किसने की थी, तो Nucleus की बात करें, तो Levenhawk, Swan, या फिर Hawk, Mr. या फिर Brown, उनने की थी, किसने, Robert Brown ने, केंद्रक भी बोला जाता है, केंद्रक की खोज भी जो है, Brown के द्वारा ही की गई थी, कौन सा कोसिकांग, केबल पादप कोसिकांग में पाया जाता है, कोसिका भित्ती, लबक, रित्तियां या फिर ये सब भी तो इसका अंसर है, लबक, लबक जो है यहां पर, केबल पादप कोसिकांग में पाया जाता है, वसे कोसिका भित्ती, जो सेल बॉल होता है, वो भी पाया जाता है, आपका सिर्फ पादप कोसिकां आपको इसको सब्राइब तो यहां पर ऐक में पर एक option यह और होदक सब्सक्राइब कांव इन्तु में कोशिका भित्ती नहीं पाई जाती है, सेल बॉल नहीं पाई जाती, तो ये कुछ कॉस्टन थे, जो कि हमने यहाँ पर लिये, जो कि थोड़े से इमिरेंट थे, यहीं कि आपको डिटेल भी पढ़ा दिया मैंने, और आपको टेस्ट भी करा दिया, तो नेक्स्ट वीडियो के लिए तयार हो जाए, जल्द ही आपको अगला वीडियो मिल जाएगा, ठैंक यू, जै हिंद, जै भारत,